हमारे वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज बनाने जा रही हूँ पत्तियों की छाप से चित्र बनाऊंगी। ये हमने पीपल का पत्ता लिया है और ये वाटर कलर है। देखिए बच्चे कितने खुश हुए हो रहे हैं, कुछ नया सीखने को मिलेगा। और ये पहले हमने हरा रंग लिया है, अब इसको पत्ती पे कलर करेंगे। हमने दो पत्ता ले लिया, एक दोनों को एक साथ कर लेंगे, जल्दी हो जाएगा, बार बार ब्रश ना साफ करना पड़े, इसलिए हम एक साथ दो पत्तों में कलर कर रहे थे। ये अब इसके बाद हमने लाल रंग लिया है। लाल रंग दोनों पत्तों में लाल करेंगे। और इसमें इतना साफ नहीं दिख रहा है क्योंकि कैमरा काफ़ी दूर लगा हुआ था, इतनी अच्छे से नहीं दिख रहा था। ये अपने पहले पत्ते में कर लिया, दूसरे पत्ते में भी वैसे करेंगे और थोड़ा सा नीचे थोड़ा भाग और छोड़ देंगे। ये बच्चे आपस में बात कर रहे हैं कि मैम इसको ऐसे चिपका देंगी तो चिपक जाएगा। अब हमने पीला रंग लिया है, पीले रंग से भी दोनों पत्तों में करेंगे, कलर करना है। देखिए ऐसे ही दिखेगा। ये बहुत ही सुंदर painting ये बनती है, क्योंकि आज हमको बच्चों को बताना था पत्तियों की छाप से आकृतियाँ बनाना। ये स्कूल रेडीनेस की गतिविधि है, सप्ताह तीन की आ, तीसरे दिन की गतिविधि। ये अब हमने पत्ते को उठाया और इसको अच्छे से चिपका देंगे। पहले हम बच्चों को बता रहे हैं, बताने के बाद फिर बच्चों से करवाएंगे, फिर इसको उठा लेंगे। ये देखिए बच्चे कितने खुश हो गए इसको देखकर। अब उसी पत्ती को फिर दूसरी तरफ रखेंगे कि उसमें और कलर लगा हुआ रहता है, हो जाता है उससे भी। तो फिर ये रख के अच्छे से दबा के फिर इसको उठा लेंगे। अब जो दूसरी पत्ती भी हम कलर किए थे उसको भी रखेंगे और खूब अच्छे से इसको दबाएंगे और फिर इसको उठा लेंगे। देखिए कितना सुंदर है। और फिर उसी पत्ती को फिर से दूसरी जगह रखेंगे और खूब अच्छे से दबा देंगे। अब इसको उठाएंगे।
काले रंग से अब हमको इसकी टहनियाँ बनानी है पत्तियों की। अब एक दूसरे को टहनियों से जोड़ देंगे सारी पत्तियों को। देखिए, ये बन के तैयार हो गया।
सुंदर लग रहा है ना?
बनने के बाद ये ऐसा दिख रहा था। अब हम ये दूसरा बना रहे हैं और ये कदम की पत्ती से बना रहे हैं, क्योंकि हमारे स्कूल के पास कदम का पेड़ है तो उसी की पत्ती हमने ले लिया है। और अब इस पत्ती को हरे रंग से रंग रहे हैं। इसके बाद फिर पीला कलर लेंगे और पीले कलर को उसी ब्रश में जो हरे, हरा रंग लिया था उसी ब्रश में पीला कलर लिया है, तो उससे ये है ना वो थोड़ा धानी धानी हो गया है। अब बच्चों के हाथ से ही उसको पत्ती को उल्टे करके रखवाएंगे। अब बच्चों से ही उठवाएंगे। देखिए बच्चे कितने खुश हो रहे हैं। और उसी पत्ती को दोबारा दूसरे बच्चे से रखवाएंगे और अच्छे से दबाने को बोलेंगे। ये बच्चे को दबाने के बाद उठाने को कहेंगे। देखिए उठाने से कितनी सुंदर लग रहा है, लेकिन ये दूर से कैमरे में उतना साफ नहीं दिख रहा है। हम पूरा बन जाएगा तो आपको दिखाएंगे कैसा बना था। अब हमने ये फूल की छोटी सी पत्ती ली है और इसमें पीला रंग लगाया है। और अब ये दूसरे बच्चे से बोलेंगे उसको रख के दबाने के लिए, ये दबा के फिर ये उठाने पे ये थोड़ा धानी और पीले कलर का हो गया है। देखने पे बहुत अच्छा लगेगा ये पूरा बनने के बाद। अब इसके बाद अब ब्रश से हमने भूरे रंग से भूरे रंग से इसको अब ये पेड़ बना दिया है। देखिए पेड़ की ही तरह दिखेगा। और बच्चे कह रहे थे मैम इसके ऊपर चिड़िया को उड़ा दीजिए, चिड़िया को उड़ा दीजिए, तो हमने काले रंग से उड़ती हुई बना दिया है।